प्रीता हो गई बेहोश। जी हाँ दोस्तों, kundali bhagya के आने वाले धमाकेदार एपिसोड में जब निधि की फ्रेंड आरोही करण के साथ प्रीता को देखेगी और आरोही निधि को उकसाने के लिए निधि के पास जाएगी और निधि को कहेगी कि तुम देख रही हो किस तरह प्रीता करण के पास है, दोनों की नजदीकियां किस तरह बढ़ रही है। सीधे सीधे दिख रहा है कि निधि अब तुम्हारा करण की जिंदगी से दूर होना तय है, इसलिए जाओ जाकर प्रीता को निधि तुम दूर करो। यह सुनकर तभी निधि अपनी फ्रेंड आरोही की बातों में आकर प्रीता करण के पास जाएगी और निधि प्रीता करण को कहेगी कि प्रीता तुम प्लीज मेरे करण से दूर हो जाओ, इस घर से दूर हो जाओ, यहाँ से चली जाओ। तभी ये जब राजवीर सुनेगा तभी राजवीर को काफी बड़ा शौक लगेगा। यहाँ पर जब राजवीर सबके सामने आएगा और ना चाहते हुए कहेगा कि निधि जी ने जो सुसाइड किया था वो और किसी की वजह से नहीं बल्कि करण लूथरा की वजह से सुसाइड किया था। इनफैक्ट करण लूथरा की जिंदगी में जो भी लड़कियां आई है उसे सिर्फ मौत ही मिली है। जिसे सुनकर राखी माँ करीना बुआ करण के होश उड़ जाएंगे और राखी माँ गुस्से से राजवीर को कहेगी कि कौन आई थी करण की जिंदगी में। तभी राजवीर कहेगा मेरी माँ, मेरी प्रीता माँ, मेरी प्रीता माँ के साथ भी बिल्कुल ऐसा ही हुआ था। जैसा सुनकर करण को मन में काफी ज्यादा गुस्सा आएगा और प्रीता को काफी बड़ा शौक लगेगा। यहाँ पर जब करण ना चाहते हुए राजवीर को कहेगा और प्रीता के सामने सबके सामने खुलासा करते हुए कहेगा कि मैं सच बोलना नहीं चाहता था, लेकिन तुम्हारी वजह से राजवीर मुझे आज बोलना पड़ रहा है कि मैं प्रीता से बहुत ज्यादा प्यार करता हूँ। जब से मुझे प्यार का एहसास हुआ है तब से सालों से मैं प्रीता से प्यार करता आया हूँ। तुम राजवीर कुछ नहीं जानते, अरे तुम्हें तो राजवीर सच्चाई के बारे में कुछ पता ही नहीं है। तभी राजवीर कहेगा कि मैं सब कुछ जानता हूँ। तभी करण कहेगा कि मैंने प्रीता को कभी धोखा नहीं दिया, आज पहले अभी और आगे भी मैं प्रीता से प्यार करता रहूंगा। ये प्रीता ये सब सुनकर और सारा सच जानकर अचानक से बेहोश हो जाएगी। जहाँ पर जब करण पलटकर प्रीता के सामने देखेगा और राजवीर कहेगा कि माँ, और करण प्रीता को अपनी बाहों में लेगा और कहेगा कि प्रीता तुम्हें कुछ नहीं होगा, मैं हूँ और हमेशा से तुम्हारे साथ ही हूँ। यह सुनकर निधि के होश उड़ जाएंगे और निधि पीछे हटकर किचन से चाकू लाकर करण के सामने रोने का ड्रामा करती हुई सुसाइड का नाटक करती हुई कहेगी कि Karan I love you, I love you so much, मैं तुमसे बहुत प्यार करती हूँ। यह कहकर निधि अपना हाथ काट लेगी और सुसाइड का नाटक करेगी। जहाँ पर जब करण चिल्लाकर निधि को कहेगा कि निधि, तब तक बहुत देर हो चुकी होगी और लूथरा उससे मेहमान एम्बुलेंस बुलाएंगे, जहाँ पर निधि और प्रीता दोनों को ही हॉस्पिटल में एडमिट किया जाएगा। और लेकिन जब राखी माँ को एहसास होगा कि राजवीर और किसी का नहीं बल्कि प्रीता का बेटा है, रुद्राक्ष है राजवीर, अभी राखी माँ राजवीर के नजदीक जाएगी और राखी माँ राजवीर को कहेगी कि राजवीर तू रुद्राक्ष है, प्रीता का बेटा है। तभी राजवीर कहेगा हाँ। यहाँ पर जब राखी माँ राजवीर के चेहरे को छूने के लिए जाएगी तभी राजवीर अपने कदमों को पीछे ले लेगा और राजवीर राखी माँ को कहेगा कि नहीं, मुझे छूने की कोशिश भी मत करना क्योंकि आप इसके लायक नहीं हैं। तभी यह सुनकर राखी माँ के होश उड़ जाएंगे। यहाँ पर जब राखी माँ राजवीर को कहेगी कि क्यों क्या हुआ, तो अपने दादी से भी नहीं मिलेगा।
तभी राजवीर कहेगा कि जो दादी मेरी माँ से नफरत करती है उससे मुझे जरा भी लगाव नहीं है और ना ही मुझे कोई आपसे हमदर्दी है। आप लोगों ने मेरी माँ प्रीता को मरने पर मजबूर किया था, हमेशा मेरी माँ को धक्के मारकर बाहर निकाला। जैसा सुनकर राखी माँ करीना बुआ कुछ बोल नहीं पाएगी और राजवीर अपनी जगह पर सही करेगा क्या नहीं, और राजवीर सही है क्या नहीं, और अब प्रीता की याददाश्त आ जानी चाहिए क्या नहीं, और आप करण के साथ किसे देखना पसंद करेंगे, प्रीता को या फिर निधि को, यह सब हमें कमेंट में जरूर बताएं। और आप प्लीज इस वीडियो को लाइक शेयर हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।